तो पैंडल वंस ओन NOW के नौए बोर्व को कहते हैं पोट किष्थी केलो असान इंगलिश और समझते हो ऑइसे निर्भर होना स्वयं पर भरोसा होना कि मैं यह काम को कर लूँगा मैं इंग्लिश सीख लूँगा मैं नोकरी लग जाओंगा मैं दुनिया की इंग्लिश सुधार दूँगी में मिर को ऐसा करना चाहिए मुझे ऐसा लगता है कि मैं बहुत सिंपल भाषा में समझाती हूं एक्स्प्लेनेशन जो है वो नॉर्मल दुनिया के देती हूं तो थोड़ा जल्दी समझ में आता है तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं सिखाने में सक्षम हूं इंग्लिश कमज़ोर से कमज़ोर बच्चे को भी तो यह मैं कह रही हूं यह काम मुझे खुद करना होगा तो पैड इमेज मैंने लगा रखी है एडलिंग इस ओन अपनी किस्ती खुद चलाना अपनी नहीं को खुद संभालना अपनी डूबती नहीं को खुद बचाना इस नाव के दो टुकड़े हो गया एक टुकड़ा यह है और एक टुकड़ा यह द्यान से देखो इस पर तीन लोग बै इस वाले को भी लग रहा है इनों इनकी गलती से मैं डूब जाओंगा यह खुश है विचारा जबकि हमें इमेज देखके लगार होगा सब ज्यादा संभावना तेरे डूबने की है लेकिन फिर भी कितना खुश है थम्सब भी दे रहा है क्योंकि इसको खुद पर वरोसा ह इसने अपना बोज खुद उठाना है किसी और पर निर्वरता नहीं है तो इसको पूरा यकीन है हां मैं कर दूंगा हां मैं कर दूंगा मेरे में दम है मेरे में ताकत है मैं कर पाऊंगा तो यह आप इमेज को दिमाग में बिठाना और अब हम इडियम पर चलते हैं रैडल करना है का मतलब बहुत जादा एक्सराइज करना नहीं बहुत जादा रेस्ट लेना नहीं अपने उपर निर्भर करना हां पच्चो अलब यह करना नहीं तो क्या हुआ डिपेंड ओन वन सेल्फ स्वयम पर निर्भरता होना